हेलो दोस्तों, नमस्कार। पीएस टेक डिजिटल चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग TGT PGT GIC NET JRF के अंतर्गत राजनीति शास्त्र का प्रैक्टिस सेट नंबर 45 हल करेंगे, जिसमें आज का हमारा टॉपिक होगा भारतीय संसद। ठीक है फ्रेंड्स, तो भारतीय संसद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, जो कि आपके एकदम सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न होंगे। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का प्रैक्टिस सेट नंबर पैंतालीस। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग कमेंट करते हैं किसी प्रश्न में अगर डाउट रहता है तो मुझे अच्छा लगता है कि आप उस प्रश्न में जो भी आपको आंसर समझ में आता है उसका आंसर बताते हैं और मैं उसके बाद उस पर देखता हूं कि आंसर सही है या नहीं, तो फिर इसके बाद मैं स्पष्टीकरण आप लोगों के कमेंट में रिप्लाई करके देता हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में भी यदि आप लोगों को किसी प्रश्न पे डाउट लगे तो उसका आप लोग कमेंट करके ज़रूर से आंसर बताइएगा। इसके बाद मैं उसे देखूंगा, चेक करूंगा कि आंसर कौन सा सही होना चाहिए। फ्रेंड्स, किसी एक भाई ने जो हमने इसके पहले वाले वीडियो में एक प्रश्न था उसमें दिया था कि राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है। फ्रेंड्स, हालांकि वो प्रश्न बहुत पुराना था, ठीक है। अभी वर्तमान में जो है राष्ट्रपति का जो वेतन है वो आपको पाँच लाख है। इसमें दिया था उस प्रश्न में केवल डेढ़ लाख अधिकतम दिया था। तो फ्रेंड्स, मैंने उस प्रश्न में बोल दिया था कि इस समय ये चेंज है, आप उसे देख सकते हैं, लेकिन प्रश्न के हिसाब से अगर देखेंगे उसमें आंसर आप ढूंढेंगे तो केवल डेढ़ लाख का ही ऑप्शन दिया था अधिकतम। तो डेढ़ लाख को किसी न किसी एक ऑप्शन को तो आपको चुनना पड़ेगा, इसलिए जो लास्ट आपका अधिकतम था डेढ़ लाख उसी पे आप उसको राइट कर देंगे। लेकिन सही तरीके से वह सही तो नहीं है, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से हम उसे सही मान सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं भारतीय संसद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो पहला प्रश्न हमारा फ्रेंड्स है आज की इस वीडियो का। पहला प्रश्न देखिए कह रहा है कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? ए है आपका राष्ट्रपति, बी है लोकसभा अध्यक्ष, सी दिया है उपराष्ट्रपति और डी दिया है उपयुक्त कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर एक का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, संसद के जो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता की बात आती है तो हमारे लोकसभा अध्यक्ष करते हैं, लेकिन संयुक्त अधिवेशन को आहूत कौन करता है, यदि यह प्रश्न रहे तो आप राष्ट्रपति को लगाएंगे, ठीक है। अध्यक्षता की बात आएगी तो लोकसभा अध्यक्ष होंगे। तो प्रश्न नंबर एक का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो देखिए कह रहा है, लोकसभा में प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधित्व का आधार निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? ए है आपका व्यक्तित्व, बी दिया है धन, सी दिया है जनसंख्या और डी दिया है उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड्स, लोकसभा में प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधित्व का जो आधार माना जाता है वह जनसंख्या होता है, ठीक है। आप उपयुक्त सभी पर मत जाइएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा जनसंख्या, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर दो का ऑप्शन सी। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर तीन देखिए कह रहा है कि लोकसभा के अध्यक्ष को अध्यक्ष पद की शपथ कौन दिलाता है। बहुत अच्छा प्रश्न है। तो लोकसभा के अध्यक्ष को जो अध्यक्ष पद की शपथ दिलाते हैं वे कौन दिलाते हैं? ऑप्शन है आपके पास राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स लोकसभा के अध्यक्ष को जो शपथ दिलाने की बात होती है तो उसे इन तीनों ऑप्शन में से कोई नहीं दिलाता है। कारण इसलिए कि फ्रेंड्स जो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं वे पहले ही शपथ ले लेते हैं, क्योंकि वे क्या होते हैं, लोकसभा के एक सदस्य होते हैं। वे अध्यक्ष बाद में चुने जाते हैं, ठीक है, और वे शपथ पहले लेते हैं जब वो लोकसभा के सदस्य बनते हैं। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन जो डी दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं, ये राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार देखिए कह रहा है राज्यसभा के सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, राज्यसभा के सदस्य मनोनीत किए जाते हैं किसके द्वारा? प्रधानमंत्री के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा या लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। तो राज्यसभा के जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वे राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर चार का। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच कह रहा है कि संसदीय प्रणाली निर्भर है किस पे? एक दलीय प्रणाली पे, बी दिया है राजनीतिक दलों पर, सी है नागरिकों द्वारा निर्मित संस्थाओं पर और डी दिया है मूल अधिकारों पर। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर पाँच का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, जो संसदीय प्रणाली निर्भर होती है वे राजनीतिक दलों पर निर्भर होती है, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः देखिए कह रहा है सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा की कार्यवाही का संचालन होता है किसके द्वारा? उपसभापति द्वारा, मुख्य न्यायाधीश द्वारा या किसी विशेषाधिकार प्राप्त मनोनीत व्यक्ति द्वारा या पद रिक्त रहता है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर छः का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। यदि सभापति की अनुपस्थिति होती तो राज्यसभा की कार्रवाई उपसभापति द्वारा संचालन होता है। ठीक है, किसके द्वारा? उपसभापति, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात देखिए कह रहा है लोकसभा के समस्त अभिभाषण और सुझाव किसको संबोधित करके कहा जाता है? ए है आपका प्रधानमंत्री को, बी दिया है लोकसभा अध्यक्ष को, सी है लोकसभा उपाध्यक्ष को या डी उपराष्ट्रपति को। तो प्रश्न नंबर सात का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी होगा लोकसभा अध्यक्ष को। ठीक है, किसे संबोधित करके सुझाव दिया जाता है? ठीक है, तो हमारा ऑप्शन बी होगा लोकसभा अध्यक्ष को।
अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है कि अनुच्छेद पचासी के अनुसार संसद के दो सत्रों के मध्य अधिकतम कितने दिन का अंतराल होना चाहिए? ए है आपका दो माह, बी है तीन माह, सी दिया है चार माह और डी दिया है छह माह। तो प्रश्न नंबर आठ का सभी लोगों को आंसर मुझे लगता है कि पता होगा। इसका आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा, जो अधिकतम अंतराल होना चाहिए वो है छः माह। ठीक है, तो यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ कह रहा है संसद सदस्यों की अयोग्यता संबंधी प्रश्न का अंतिम निर्णायक होता है कौन? राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश या लोकसभा अध्यक्ष या प्रधानमंत्री। तो प्रश्न नंबर नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए राष्ट्रपति। ठीक है, कौन सा ऑप्शन ए राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर नौ का। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस देखिए क्या कह रहा है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्यासी के अनुसार भारतीय संसद का अंग है। ठीक है, किसका? लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उप उपर्युक्त सभी। तो प्रश्न नंबर दस का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, हमारे जो संसद में कौन-कौन से आते हैं? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, तीनों ही आते हैं, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है कि प्रत्येक विधेयक वाचन के कितने दौर से गुजरता है? बहुत अच्छा प्रश्न। प्रश्न नंबर ग्यारह, ऑप्शन है आपके पास दो बार, तीन बार, चार बार या पांच बार। तो प्रश्न नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा वह तीन दौर से गुजरता है। कितने? तीन दौर से, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा तीन बार। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह कह रहा है कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जिसे अंग्रेजी में कैग कहते हैं, अपना प्रतिवेदन देता है किसे? ए प्रधानमंत्री को, बी वित्त मंत्री को, सी राष्ट्रपति को या डी उपर्युक्त में से किसी को नहीं। तो प्रश्न नंबर बारह का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को। ठीक है, कैग जो अपना प्रतिवेदन देता है किसे देता है? राष्ट्रपति को देता है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह कह रहा है कि मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की निर्धारित संख्या है कितनी? ए 515, बी 525, सी 535, डी 545। तो फ्रेंड्स आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, ऑप्शन डी पे मत जाइएगा। कह रहा है कि मूल संविधान में, ठीक है, मूल संविधान की बात आएगी तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा 525। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि प्रश्न नंबर चौदह, लोकसभा की गणपूर्ति संख्या है कितनी? ए दिया है दो बटा तीन, बी दिया है एक बटा तीन, सी दिया है एक बटा चार और डी दिया है एक बटा दस। तो प्रश्न नंबर चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी एक बटा दस। ठीक है, कौन सा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए क्या कह रहा है, लोकसभा के कितने सदस्य राज्यों की जनता द्वारा सीधे निर्वाचित होते हैं? ए है आपका 515, बी है 525, सी है 543 और डी दिया है 545। तो फ्रेंड्स लोकसभा के जो सदस्य सीधे जनता द्वारा निर्वाचित होते हैं वे पाँच सौ तिरालीस होते हैं। कितने? पाँच सौ तिरालीस, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सोलह। प्रश्न नंबर सोलह कह रहा है कि संघ शासित क्षेत्रों की जनता द्वारा लोकसभा में कितने प्रतिनिधि निर्वाचित किए जाते हैं? ए पंद्रह, बी बीस, सी पच्चीस, डी दिया है पैंतीस। तो फ्रेंड्स संघ शासित क्षेत्रों की जनता द्वारा जो लोकसभा में प्रतिनिधि चुने जाते हैं वे उनकी संख्या होती है बीस। कितनी होती है? बीस होती है, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा बीस। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह कह रहा है कि राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व निर्भर करता है। देखिए इससे मिलता जुलता एकदम हमने प्रश्न नंबर आ, पता नहीं दो था या तीन था, उसे हम लोगों ने देखा था, ठीक है, एकदम सेम। तो मुझे लगता है कि आप लोग इसका आंसर जरूर से आ, गेस कर पाएंगे। तो ऑप्शन है आपके पास राज्यों के क्षेत्रफल पर, बी दिया है राज्यों की जनसंख्या पर, सी दिया है राज्यों के आर्थिक संपन्नता पर और डी दिया है ए और बी दोनों पर। तो प्रश्न नंबर सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो राज्यों में राज्यों को प्रतिनिधित्व निर्भर करता है वह वहाँ की जनसंख्या पर करता है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा राज्यों की जनसंख्या पर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह कह रहा है कि आपातकालीन समय में संसद लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में कितने समय तक के लिए बढ़ा सकती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। आपातकाल की बात हो रही है फ्रेंड्स, आपातकाल में जो संसद होती है लोकसभा के कार्यकाल को कितने दिनों तक, अधिकतम कितने दिनों तक बढ़ा सकती है? तो ऑप्शन ए है आपका तीन माह, बी दिया है छः माह, सी दिया है बारह माह और डी दिया है चौबीस माह। तो फ्रेंड्स वह बारह माह तक बढ़ा सकती है, ठीक है, कितने? बारह, छः माह से बारह माह कर सकती है आपातकाल के समय। तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर अट्ठारह का। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर उन्नीस। प्रश्न नंबर उन्नीस कह रहा है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित किन प्रावधानों में से मंत्रिपरिषद का लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित है? ऑप्शन है आपके पास ए अनुच्छेद अनुच्छेद पचहत्तर तीन और बी दिया अनुच्छेद चौहत्तर और सी दिया अनुच्छेद अठहत्तर, डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा अनुच्छेद पचहत्तर तीन, यानी ऑप्शन ए। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर बीस। प्रश्न नंबर बीस कह रहा है कि प्रथम लोकसभा की प्रथम बैठक कब संपन्न हुई? ए तेरह मई उन्नीस सौ बावन, बी तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन, सी उन्नीस मार्च उन्नीस सौ बावन, डी दिया है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बावन। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर बी का, प्रश्न नंबर बीस का। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस देखिए क्या कह रहा है कि राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ? ए सात मार्च उन्नीस सौ बावन, बी दिया है तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन, सी दिया है तेरह मार्च सॉरी फ्रेंड तेरह मई उन्नीस सौ बावन और डी दिया है बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ बावन। तो प्रश्न नंबर इक्यावन इक्कीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, यानी कि ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर बाईस। प्रश्न नंबर बाईस देखिए कह रहा है दल बदल से संबंधित कोई प्रश्न या विवाद पर अंतिम निर्णय होगा किसका? राष्ट्रपति का, प्रधानमंत्री का, संसद के अध्यक्ष का या मुख्य निर्वाचन आयुक्त का। तो प्रश्न नंबर बाईस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, सदन के जो अध्यक्ष होते हैं दल बदल से संबंधित यदि कोई प्रश्न विवाद होता है तो संसद के जो अध्यक्ष होते हैं उनका अंतिम निर्णय माना जाता है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर बाईस का। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर तेईस कह रहा है लोकसभा में गैर सरकारी कार्यों के लिए सप्ताह का कौन सा दिन सुरक्षित है? ऑप्शन है आपके पास मंगलवार, बी दिया है बृहस्पतिवार, सी है शुक्रवार और डी दिया है शनिवार। तो प्रश्न नंबर तेईस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा शुक्रवार। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर चौबीस। प्रश्न नंबर चौबीस देखिए कह रहा है लोकसभा में विपक्षी दल के नेता को सुविधाएं एवं मान्यताएं प्रदत्त की जाती हैं, ठीक है, किसके बराबर? ए है आपका कैबिनेट मंत्री के बराबर, बी दिया है राज्य मंत्री के बराबर, सी है उप मंत्री के बराबर, डी दिया है प्रधानमंत्री के बराबर। तो फ्रेंड्स लोकसभा में जो विपक्षी दल के नेता होते हैं उनकी जो सुविधाएं और मान्यताएं दी जाती हैं वह एक कैबिनेट मंत्री के बराबर होती हैं, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कैबिनेट मंत्री के बराबर। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर पच्चीस। प्रश्न नंबर पच्चीस कह रहा है कि वर्तमान में लोकसभा की सदस्य संख्या है। अब आप लोग जो आंसर मुझे लग रहा है गेस कर रहे होंगे वो एकदम राइट कर रहे होंगे। ए है आपका 545, बी है 600, सी है 550, डी दिया है 425 सदस्य। तो पच्चीस नंबर का जो प्रश्न है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों को पता है 545 सदस्य होते हैं, ठीक है, वर्तमान में, यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर 26। प्रश्न नंबर 26 कह रहा है कि राज्यसभा है, ठीक है, क्या है? अस्थायी सदन है, अस्थायी सदन है, सी दिया है ए और बी दोनों, डी दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो प्रश्न 26 जो कह रहा है कि राज्यसभा, ठीक है, किस प्रकार का सदन है, तो सभी लोग जानते हैं कि राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है, यानी कि यह क्या है, अस्थायी सदन है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर सत्ताईस। प्रश्न नंबर सत्ताईस कह रहा है कि संसद सदस्य अपना त्यागपत्र देता है किसे? राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, स्पीकर को या उपराष्ट्रपति को। तो जो संसद के सदस्य होते हैं वो अपना त्यागपत्र स्पीकर को देते हैं, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर अट्ठाईस। प्रश्न नंबर अट्ठाईस कह रहा है कि लोक लेखा समिति का कार्यकाल होता है कितने?
कितना होता है उनका, कितना वर्ष या कितने दिन का? ए दिया है आपका, यह समिति प्रतिवर्ष गठित होती है। बी है आपका दो वर्ष, सी है आपका तीन वर्ष, डी दिया है पाँच वर्ष। तो फ्रेंड्स जो लोक लेखा समिति का कार्यकाल होता है, यह उनका जो कार्यकाल होता है यह क्या होती है, इसका जो गठन होता है प्रतिवर्ष होता है, यानी कि ऑप्शन ए जो दिया है राइट आंसर हो जाएगा, यह समिति प्रतिवर्ष गठित होती है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर उनतीस। प्रश्न नंबर उनतीस कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है कितना? छः वर्ष, पाँच वर्ष, तीन वर्ष या दो वर्ष। तो प्रश्न नंबर उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए छः वर्ष। ठीक है, सभी लोगों को लगता है मुझे कि सभी लोग इसका आंसर जानते होंगे, छः वर्ष। अगला प्रश्न देखिए क्या है, प्रश्न नंबर तीस। प्रश्न नंबर तीस देखिए कह रहा है कि कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, इसको कौन प्रमाणित करता है। प्रमाणित की बात हो रही है फ्रेंड्स, ठीक है, कोई धन विधेयक आ, क्या है, आ, कोई भी विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, इसको कौन प्रमाणित करता है। ऑप्शन है आपके पास स्पीकर, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और संसद। तो प्रश्न नंबर तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा, स्पीकर। ठीक है, कोई धन विधेयक है कि नहीं, ठीक है, इसे प्रमाणित करता है कौन, स्पीकर। ठीक है, और अनुमति किसकी ली जाती है, राष्ट्रपति की। किसकी अनुमति ली जाती है, बिना राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से कोई भी धन विधेयक संसद में नहीं लाया जा सकता। ठीक है, लेकिन प्रश्न हमारा पूछ रहा था कि कौन प्रमाणित करता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा स्पीकर। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर इकतीस। प्रश्न नंबर इकतीस कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं, ठीक है, कैसे, वयस्क मताधिकार से या प्रत्यक्ष प्रणाली से या अप्रत्यक्ष प्रणाली से या एकल संक्रमणीय मत से। तो फ्रेंड्स राज्यसभा और लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वह अप्रत्यक्ष प्रणाली से चुने जाते हैं, यानी कि सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा अप्रत्यक्ष प्रणाली। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। सॉरी फ्रेंड्स, मैंने इसमें एक बात गलत बोल दी थी, उसके लिए सॉरी। जो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं वह प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, ठीक है, ठीक है, प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। केवल राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वह अप्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा चुने जाते हैं, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा प्रश्न नंबर इकतीस का, ठीक है। और जो लोकसभा के होते हैं वह प्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। तो आ, इसमें जो मैंने बताया वो गलत बता दिया था, इसके लिए सॉरी। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम लोग, देखते हैं प्रश्न नंबर बत्तीस। प्रश्न नंबर बत्तीस देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न नंबर बत्तीस देखिए कह रहा है कि लोकसभा का अध्यक्ष सभापतित्व नहीं करता, ठीक है, किसका, संपूर्ण सदन की समिति का, लोक लेखा समिति का या विशेषाधिकार समिति का या विदेश मंत्रालय की सलाहकार समिति का। तो प्रश्न नंबर बत्तीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन बी लोक लेखा समिति का।
अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर तैंतीस। प्रश्न नंबर तैंतीस देखिए कह रहा है, संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करता है कौन? सभापति, राज्यसभा अध्यक्ष लोकसभा, राष्ट्रपति या विरोधी दल का नेता। तो संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करने की बात आ रही है फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर तैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा, आप लोग लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है उसे मत जाइएगा, राष्ट्रपति होगा हमारा, ठीक है, यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करता है, अध्यक्षता की बात आती है तब हम लोग लोकसभा अध्यक्ष की बात करेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर चौंतीस। प्रश्न नंबर चौंतीस देखिए कह रहा है कि भारतीय संसद की समितियों में सबसे महत्वपूर्ण है क्या? लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति, सार्वजनिक उपक्रम उपक्रमों की समिति, डी दिया है उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स भारतीय संसद की समितियों में ये तीनों ही हमारे क्या है, महत्वपूर्ण समितियां हैं, तो हमारा उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि प्रश्न नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से किस एक को भंग नहीं किया जा सकता? राज्य विधान परिषदें, राज्यसभा, राज्य विधानसभाएं या डी दिया है उपयुक्त ए एवं बी दोनों। तो फ्रेंड्स सभी लोगों को पता है कि जो राज्यसभा है यह कभी क्या होती है, भंग नहीं होती है। उसके साथ साथ जो विधानमंडल की जो विधान परिषदें होती हैं वह भी कभी भंग नहीं होती हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन जो डी दिया है ए और बी, ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त ए एवं बी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर छत्तीस। प्रश्न नंबर छत्तीस कह रहा है लोकसभा का विघटन कौन करता है? ए उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी राष्ट्रपति या डी कोई नहीं। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर छत्तीस का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, राष्ट्रपति, ठीक है, कौन सा राष्ट्रपति हो जाएगा प्रश्न नंबर छत्तीस का। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर सैंतीस। प्रश्न नंबर सैंतीस कह रहा है कि लोकसभा का अधिवेशन वर्ष में कम से कम कितनी बार बुलाया जाता है? ए चार बार, बी तीन बार, सी दो बार, डी दिया है एक बार। तो प्रश्न नंबर सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है, लोकसभा का जो अधिवेशन होता है वर्ष में दो बार कम से कम बुलाया जाता है, ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दो बार। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर अड़तीस कह रहा है कि भारत में राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन करने का प्राधिकार किसके पास है? ए राज्य सरकार के, बी संसद के, सी प्रधानमंत्री के, डी दिया है जो राष्ट्रपति हैं ये उनके पास है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर अड़तीस का जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा, संसद के पास यह अधिकार होता है कि भारत के राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन कर सके। किसके पास? संसद के पास, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर उनतालीस। प्रश्न नंबर उनतालीस कह रहा है कि निम्न में से लोकसभा का अभिरक्षक माना जाता है कौन? प्रधानमंत्री या विरोधी दल का नेता या शासक दल का मुख्य सचेतक या डी अध्यक्ष। तो प्रश्न नंबर उनतालीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी अध्यक्ष। कौन सा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा? अध्यक्ष। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं और फ्रेंड्स ये हमारा आखिरी प्रश्न होगा इस प्रैक्टिस सेट का। तो देखते हैं प्रश्न नंबर 40। प्रश्न नंबर 40 कह रहा है कि भारत की संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम कौन निर्देशित करता है? ऑप्शन ए है आपका प्रधानमंत्री, बी है राष्ट्रपति, सी है लोकसभा का अध्यक्ष, सी दिया डी दिया है राज्यसभा का सभापति। तो प्रश्न नंबर 40 का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन सी लोकसभा का अध्यक्ष। ठीक है, कौन सा? ऑप्शन सी लोकसभा का अध्यक्ष। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोगों ने देखा भारतीय संसद से संबंधित 40 महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपकी आने वाले सभी परीक्षाओं को, ठीक है, ये सभी तरह की परीक्षाओं में इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, लेकिन यह आपके TGT PGT GIC level के उच्च लेवल के प्रश्न हैं। आपके इस तरह के प्रश्न यदि आप आ, देख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आपको परीक्षा में कम समय में आप अधिक से अधिक स्कोर कर लेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। यदि किसी प्रश्न पे आप लोगों को डाउट है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं उस प्रश्न का आंसर आप लोगों को कमेंट करके उसका स्पष्टीकरण देने का पूरा कोशिश करूंगा। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो के लिए तब तक वेट करते हैं। Thank you. Video पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, ओके, thank you, bye.